Hello guys, good afternoon and welcome back to Jobnerlive. आज मैं आपको हमारे फार्म पोंड के बारे में बताऊंगा, जो कि हमने हमारे खेत में बना रखा है। और मैं इसके बारे में आपको थोड़ी सी डिटेल देता हूँ, कैसा है, क्या है, क्या साइज़ है, कितनी लेंथ है, कितने एरिया में ये है। तो ये है हमारा फार्म पोंड, आप आराम से देख सकते हैं। इसमें वाटर लेवल कम है क्योंकि बारिश कम आई है और पिछले साल ही हमने बनवाया था ये, तो बारिश नहीं हुई, इस चक्कर में ना पानी इसमें कम है और सारा है जो बारिश का पानी है इसमें। पहले पानी थोड़ा ज़्यादा था, आपको दिख रहा होगा, एक ये वाइट वाइट सी किनार दिख रही होगी जो कि खाली हो गया इतना। अप्रोक्स ये 2 से 2.5 फुट खाली हो गया है अभी, क्योंकि अभी हमारे फसलों में पानी काफ़ी देना पड़ा है, तो इस चक्कर में। बाकी ये चल जाएगा तब तक, बारिश के दिनों तक तो आराम से चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, सफिशिएंट है। ये इसकी साइज़ जो है मैं आपको बता दूं, 185 बाई 85 है। 185 लंबा है, 185 चौड़ा है, फिट में है ये साइज़। और इसकी लेंथ जो है, गहराई मतलब, तो ये अप्रोक्स पड़ेगी 14 से 14.5 फुट, कहीं पे 14 है, कहीं पे 14.5 है, तो एवरेज 14 आप मान लीजिए, 14 फीट गहरा है। और जो इसका मतलब हमने सीट जो लगा रखी है इसमें, ये सन एंड कूल की है, बढ़िया कंपनी है और बढ़िया सीट है इसकी। ये वाली जो सीट दिख रही है आपको ब्लैक कलर की। और इसके चारों तरफ हमने ऐसी जाली लगा रखी है ताकि कोई भी आवारा पशु, कुत्ता बिल्ली जो भी हो, रात के समय में गिरे नहीं इसमें, क्योंकि इसमें अगर गिर जाए ना तो बाद में निकालना इम्पॉसिबल हो जाता है, और निकाल भी ले तो ये सीट को मतलब फाड़ देते हैं, क्योंकि लास्ट ईयर एक कुत्ता इसमें गिर गया था तो ध्यान नहीं दिया और रात रात में उसने कई जगह छेद कर दिए, तो वापस हमको रिपेयरिंग निकालनी पड़ी थी इसकी। इसलिए स्पेशली है ना जाली चाहिए, कोई भी पशु गिर जाए, कोई भी छोटा बच्चा आ जाए, इसलिए हम इसके चारों तरफ जाली की हुई है, बढ़िया सिक्योरिटी है, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें पानी आ रहा है अभी थोड़ा सा, ये घर से आ रहा है पानी, हमारी एक छोटी ट्यूबवेल है उसमें पानी कम है, जो कि इतना पानी इसमें चालू रहता है, ये 24 आवर्स ही रहता है।
और ये इधर जौ लगा रखे हैं, इधर गेहूं लगा रखे हैं, सामने उधर आराम से जो वाइट कलर का आपको देखो लोटन दिख रही होगी वो उधर सब्जियां लगा रखी है। ये खेजड़ी के पास में से पाइप है, उसके आगे प्याज की लगा रखी है फसल। ये गेहूं है। और बाकी दूसरे खेतों में हम पाइप मतलब लगा रखे हैं, ज़मीन में दबा रखे हैं, तो उसके थ्रू क्या ना हम वो पानी दूसरे खेतों में ले जाते हैं, वहाँ पे सरसों और जो लगा रखे हैं। इसकी हमने खुदाई करवाई थी लास्ट ईयर, तो हमारे खर्चा आया था जो कि अप्रोक्स 8.5 से 9 लाख रुपए का खर्चा आया था। उसमें से हमें राजस्थान गवर्नमेंट की तरफ से 5 लाख रुपए सब्सिडी मिली थी। और ये 1.5 बीघा ज़मीन अप्रोक्स ले लेता है, 1.5 बीघा ज़मीन में आता है। इसकी जो साइज़ होद की साइज़ प्लस ये जैसे हमने जगह छोड़ रखी है थोड़ी, फिर जाली है तो जाली के अंदर तक की चारों तरफ जाली है तो वो भी आएंगे। चारों तरफ हमने बढ़िया से मजबूत से जाली लगा रखी है तो वो एरिया भी आ जाएगा। तो अप्रोक्स 1.25 बीघा से 1.5 बीघा के बीच में ही इसका एरिया आता है। तो ये था हमारा फार्म पोंड। कैसा लगा आपको? और कुछ अगर आपको पूछना हो फार्म पोंड के बारे में तो ये पाइप लगा रखा है देखो, और वो आपको पंप दिख रहा होगा अंदर, क्योंकि हमने रस्से से बांध रखा है, नीचे टायर लगा के, ताकि आराम से सीट वीट कटे नहीं। तो एक्चुअली अगर आपको कुछ भी पूछना हो फार्म पोंड के बारे में तो आप हमें कमेंट कीजिए, और प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम आगे आपको farming एरिया के बारे में और एग्रीकल्चर के बारे में जो भी कुछ डिटेल हो, कुछ भी हो बताना, तो आगे हम आपको आसानी से बताइए। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। I am new this channel, so please subscribe कर देना, थोड़ी सी मेहरबानी दिखाना। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you.